नमस्कार मैं चेतना आलिशान गार्णिंग में आपका स्वागत है आज हम जिस प्लांट के वैरे में बात कर रहे हैं उसका नाम है अगेव यह आपने रोड साइड्स पे कॉमनली देखा होगा देखिए कि इतना खुबसूरत प्लांट है तड़को के किनारे तो यह आम ही लगा होता है इसे जितनी खुली बड़ी जगा में लगाएंगे यह उतना ही बड़ा पूल का सा रूप ले लेता है बहुत खुबसूरत सा प्लांट होता है यह देखिए यह दो कलर में आता जासे तो यह इसके पर साइडों पर किनारों पर यह वरिगेशन है यलो कलर की यह बिल्कुल ग्रीन कलर में भी आता है मेरे पास यह यह यही वाला रंग है देखिए कितना खुबसूरत प्लांट है में इसके यह ही नारों पर लिवस पर कांट हो तो यह बहुत ज्यादा ज्यूंअ हे इसलीए यह विग के लिए छह थोड़ा सा प्लांट है इससे छोड़ा सा ध्यान से लगाने वाला टैंग में कि यह ऑन आते हैं तो एक हिस्सा गार्डंस और एक प्षसा सेंड नदे ज्यादा भी डालें और बाकी का कमपोस्ट जिसमें आप रच्छे कोईली की केरी और कोई भी खाद वर्मी कमपोस्ट गोबर की खाद इट का चूरा पंजी साइड हल्दी चाय की पत्ती कुछ मर्जी जो भी आपके पास है अच्छे से मिक्स कीजिए और वेल ड्रेंड प्रोस से मिट्टी बनाएए और इस प्लांट को लगा दीचिए ऐसी मिट्टी होई जिसमें आप पानी दें और इसके चेज से बाहर निकल जाए तो यह प्लांट बहुत अच्छा से फ्लोरिश करता अगर इसकी प्लांट की जड़ों में पा तो कि इसकी sunlight requirement के बारे में बात करूं तो इस plant को आप semi shade में भी लगा सकते हैं और full sun में भी रख सकते हैं और complete shade में भी रखा सकते हैं यह हर climate में adjust हो जाता है देखें यह बहुत ही hardy सा plant है हर situation के हिसाब से अपने आपको ढाल लेता है देखें कितना खूरत लग रहा है इसकी water requirement के बारे में बात करूं तो इसे पानी कम चाहिए जिन प्लांट की leaves में needles होती है वो वैसे भी अपने आपको बचाने के लिए इनमें से पानी कम evaporate होता है इनमें से और इसलिए इने पानी भी कम चाहिए इसलिए आप पानी तब ही दे जब इसकी ऊपर की layer मिट्टी की आपको सूखी नजर आए तब आप इसमें पानी दीजिए इसकी fertilization की बात करें तो आपने पहले ही rich soil बनाई है तो इसे कोई खास fertilization की ज़रूरत नहीं है कभी आप और plants के लिए liquid fertilizer बना रहे हैं compost बना रहे हैं तो कभी-कभी से वह दे दीजिए देखें प्यारा लगता है इसकी propagation की बात करें तो देखें इसमें से babies निकलते हैं इससे आप अलग कर लें लेकिन ध्यान से क्योंकि इसमें कांटे होते हैं यह भी मैंने ऐसे बना मैंने एक प्लांट खूला था तो उसमें बहुत सारे थे बहुत मैंने मेरेकल 15-20 तो मैंने बांटे हैं उसके बाद य अपने पास रखें अब बहुत ज़्यादा बेबी निकलते हैं इसमें इतने मर्जी देखें इधर से भी हैं इधर भी हैं रणर्स ही रणर्स हर जगा रणर्स निगल तो बहुत ज़्यादा एक पार आप लगा लिजे इस प्लांट को यह हमेशा आपके गार्डन में बना रहेगा पस सिरफ पानी का ध्यान रखना है आपको खुबसूरत लगता है हेल्दी था रिच देता आपके गार्डन को अच्छा लगता है आप इसे सेरेमिक पॉर्ड में भी लगा सकते हैं खुबसूरत लगता है इसके उपर पैस्ट अटैक की बात करें तो यह बहुत हाड़ी प्लांट है इस पे कोई पैस्ट अटैक नहीं होता फिर भी आपको अगर सेफ साइट चलना है तो आप नीम ओयल का सप्रे कर दीचिए जैसे एक लिटर के पानी की बॉटल में एक प्लाश नीम ओयल तीन चार बुंदे कोई भी लिक्विड डिश्वॉश फोड़ा सा गोम उत्तर डालके उच्छे अच्छे से हिला कर उसे सप्रे कर दीजिए आप सेफ साइट रहना चाहेंगे तो उसी से बिल्कुल यह पैस्ट फ्री रहेगा देखिए कितना प्यारा कितना खूबसूरत सा प्लाट आई है इससे आप इंडोर भी रख सकते हैं आउट्डोर भी रख सकते हैं जहां आपकी इच्छा हो वहां रखे खूबसूरत वेरी नाइस मैं यह थोड़ और पुराना हो जाता है एस फ्राट तो इसमें निकलता है यहां से बहुत खूबसूरत सा फिंग कलर कर फ्राट बहुत खूबसूरत मुझे बहुत प्यारा लगा उसी के बाद बल्कि मैं इस प्लांट को लेके आई हैं तो पूल भी इस पर आते हैं बहुत सुन्दर फूल होते हैं इसके यह रोर साइट पर बड़ा ही कॉमनली दिखने वाला प्लांट है बस थोड़ा सा इसके कांटों से बचा के काफी तीखे लगते काफी बड़ा बंजाता है अगर आपको मेरी यह वीडियो अच्छी लगते है तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब कीजी थैंक्यू